नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel shiva shakti tantra rahasya में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि पूर्व के वीडियो में हमने आपको जानकारी दी थी कि वशीकरण के होने वाले दुष्प्रभाव के विषय में, जो मेरे नए साधक हैं और जो मेरे पुराने भी साधक हैं, शायद उनको इस चीज़ की जानकारी नहीं है कि वशीकरण के दुष्प्रभाव भी होते हैं, वो सिर्फ लाभ के विषय में जानते हैं। तो आज हम चर्चा करेंगे और जानकारी देने का प्रयास करेंगे कि अगर आपके ऊपर या आपने स्वयं किसी अपने सगे पे, परिवार के किसी व्यक्ति पर या किसी अन्य साधक बाबा या तांत्रिक के माध्यम से अगर आपने किसी अपने सगे पर आपने किसी वशीकरण का प्रयोग करवाया है तो उसे कैसे निष्क्रिय करें, तो इसके विषय में हम आपको जानकारी देंगे और इसके उपाय भी बताएंगे और उसी कार्ड के लिए मंत्र भी बताएंगे। तो आज सभी साधक भाइयों से मेरा निवेदन है, कृपया वीडियो को अंत तक देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने जानने वाले को शेयर करना ना भूलें। तो आपको करना क्या है, आपको लेना है जल और प्रयास कीजिए कि आप सात नल के जल होने चाहिए। वह अलग-अलग मोहल्ले से आप किसी भी नल से आप जल ले सकते हैं जो पीने योग्य हो। और आप सात प्रकार के सात नल के जलों का आप उपयोग करिए। एक शीशी में भर के रख लीजिए। रखने के बाद आपको करना क्या है, एक मंत्र मैं बता रहा हूँ, आप उसको नोट कर लीजिए। और यह बहुत ही प्रमाणित मंत्र है, मैंने स्वयं काफ़ी लोगों पर इसका इस्तेमाल किया है और काफ़ी लोगों पे अपने शिष्यों के माध्यम से करवाया भी है। तो आप इस मंत्र को नोट कर लीजिए और नोट करने के बाद आप इसको प्रयोग कीजिए और देखिएगा रिजल्ट बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आएगा, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो आप मंत्र को नोट कर लीजिए। दिव्य रूपे महादेवी ब्रह्मा विष्णु शिवात्मके अजरे अमरे शापान मुक्ता त्वम वरदा भव। दोस्तों, आप मंत्र नोट कर लीजिए और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मंत्र को नोट कर दूंगा। और आपको इस मंत्र को एक सौ आठ बार अभिमंत्रित करना है।
अभिमंत्रित करते समय आप अपने सामने आसन पर बैठें और अपने सामने एक धूप बत्ती जलाएं और जल को रखें और अभिमंत्रित करते जाएं, यानी कि मंत्र को पढ़ते जाएं और फूंक मारते जाएं। यह प्रक्रिया आपको 108 बार करनी है, यानी कि एक बार मंत्र पढ़ा, एक बार फूंक मारा, एक बार मंत्र पढ़ा, एक बार फूंक मारा। तो आप ऐसा करने के बाद उस जल को अपने परिवार के व्यक्ति पर या स्वयं भी, अगर आपके ऊपर स्वयं के ऊपर प्रयोग है तो आप स्वयं भी कर सकते हैं। उस जल को आप स्वयं पी लीजिए। यह प्रयोग एक दिन करना है। इसके बाद अगर आपको लगता है कि आपको उन प्रयोगों की वजह से आपके ऊपर किसी अन्य प्रकार से दवा काम नहीं कर रही है और आप तरह बेतरह के रोगों से घिरे हुए हैं, तो यह मंत्र काफ़ी हद तक आपको निरोगी भी बनाएगा। आप इसको पंद्रह दिन में, दस दिन में आप पुनः रिपीट कर सकते हैं। उसके बाद फिर दस दिन या पंद्रह दिन के बाद आप रिपीट कर सकते हैं, यानी कि यह प्रक्रिया आप तीन बार कर लीजिएगा। और मैं पूरे विश्वास से कह, कहना चाहूँगा कि आप जब यह प्रयोग करेंगे तो देखेंगे कि आप स्वस्थ होने लगेंगे। अगर आप पर किसी प्रकार का कोई रोग या बीमारी भी बन गई है वो भी काफ़ी हद तक कंट्रोल होनी चालू हो जाएगी। अगर उस पर दवा काम नहीं कर रही है, वह बीमारी पर दवा भी काम करना चालू कर देगी। तो दोस्तों, आप इस मंत्र को अपने जीवन में उतारिए, इससे लाभ लीजिए। और मेरा जो जानकारी देने का उद्देश्य यही था कि आप लोगों को इस मंत्र के माध्यम से लाभ मिल सके और मंत्रों के होने वाले दुष्प्रभाव से आपको बचाया जा सके। आशा करता हूँ आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। नमस्कार दोस्तों।